नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नॉलेज बजवराज के वडियों में हम बात करेंगे बिहार इस्टेटी बैंक के कलरकी के वैकेंसी के बारे में हम बात करेंगे तो यह जो वैकेंसी है इससे रिलीज किया गया था 32221 को और इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं 93221 से ल हो देना है और जो एक्जाम होगा वो अप्रील में होगा मतलब नेक्स्ट में आपका एक्जाम भी हो जाएगा अगर हम बात कर रहें जेनरल करेंगरी के लिए यहां पर 11 वैकेंसी है और जिसमें EWS के लिए दो वैकेंसी अलग से दिये गया है और MBC के लिए तीन वैकेंसी फीमेल के लिए यहां पर ज्यादा फायदा मिलता है मतलब फीमेल के डिगरी का भी जो कट अफ होता है वो अलग से जाता है अगर टोटल वैकेंसी के बारे में बात करें तो 19 वैकेंसी के वल बिहार इस्टेट कोपरेटिव बैंक में है और यहां पर एक और बैंक का वैकें का एंशी यहां पर देखने का आपको मिलेंगे कि आगे देखते हैं हम लोग him कि अब यहां पर देखेंगे आप ए justamente किद्र 104 डेने होगे यहां पर क्लियर मिन्सेटाइज किया गया свой 250 रुपए और अज़God क्रते तो 550 रुपय आपको पफ टेने अन भी पट के बारे में तो यहाँ पे पेस के बारे में लिखा गया है कि 11,000 रुपय से 31,540 तक आपको रिवाइस पेस के लिगा अनुसार मिलेगा और अलग अलग जगा पे आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा ठीक है अब सेंटर अपने इसाफ से चूज कर सकते हैं यहाँ पे आगे अगर हम बात क का वैकेंसी निकला है और यहाँ पे सबका जो सॉट फार्म दिये थे वो फुल फार्म बताया गया अगे अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन को तो क्वालिफिकेशन डिगरी होना चाहिए कोई भी स्ट्रीम से होना चाहिए पास भी होंगे तो भी अपलाई कर सकते हैं और होना चाहिए उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे तो इंग्लिस रिजनिंग और मैस में पूछा जाएक और पेपर को जो लेबल होता है मैंने खुद भी एक्जाम दिया है पेपर का लेबल बहुत जादा आसान होता है एक सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आप इसके प्रिलिम्स को निकाल सकते हैं क्योंकि मुझे ने लगता कि कम जाने वाला है कट असान होता है मैं वडियो बनाओंगा हो सके तो आगे देखेंगा पैटन फॉर मैंस में आपको 40 नंबर का यहाँ दिया जगा कम्ट्यूटर है ग्रामीन बैंक का जो पैटन होता ना दोस्तों वही पैटन है सक्षनल टाइमिंग आपको देखने को मिलेगा यहाँ पी 150 मिनट का आपको टाइम देखने को मिलेगा 200 को बनाना है तो टाइम आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है यहां पे तो यह अच्छी बात है ठीक है और यहां हिंदी और इंग्लिस दोनों को optional मिल गया है, मतलब यहां तो हिंदी बनाई है यहां तो इंग्लिस बनाई है, बहुत अच्छा pattern है दोस्तों इसका, तो इससे आपको fill करना चाहिए, उसके बाद document to be produced है, क्या-क्या चाहिए, photograph है exam के समय कुछ नहीं चाहिए, आपको सिर्फ photo copy चाहिए, कोई ID proof का, और exam center आप देख सकते हैं, कहां-कहां दिया जा रहा है केवल यहां पे आप exam center अपना चुन सकते हैं, जैसे आरा हो गया, और अंगाबाद हो गया, भागलपूर हो गया, दरवंगा हो गया, मुझापर पूर हो गया, पटना हो गया, और समस्ति पूर हो गया, इन सब जगह आप exam center दे सकते हो, आगे अगर हम बात करें, कुछ और भी पॉइंट को देखते हैं हम लोग, और how to apply, जब आप apply करेंगे, तो आपका photo signature होना चाहिए, उसको upload करना होगा आपको, और कुछ यहाँ दिया नहीं गया, ठीक है, photo 50 की भी तक होना चाहिए, declaration भी आपको देना है, हम impression भी देना होगा, यहाँ पे, अंतिम में, ठीक है, तो यह application process हो गया, fee मैंने बता दिया, 750 रुपर समाने का degree के लिए, और declaration आप लोगो क्या लिख रहा हैं, मैंने YouTube पे वीडियो बनाया है, आप search कीजिएगा, तो सबसे उपर हो सकता है, मेरा ही वीडियो देखने को मिले, और COVID-19, ठीक है, तो एक एकुल मिला के अच्छा मौका मैं बोल सकता हूँ, क्योंकि जो question होगा, vacancy 200 है, तो बिहार के लिए 200 vacancy बहुत होते हैं, और question का label बहुत असान होगा, आपको कोश बहुत जागा hard नहीं होता, बाकी सब बैंक ही किसा अगर तुलना करें, तो यहां competition थोड़ा सा कम आपको देखने को मिलेगा, खिका न, तो इसके अलाबा किसी और भी topic पर आपको वीडियो चाहिए होगा, या इस bank के related कोई doubt होगा, तो आप लोग comment करके मुझे पूछेगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीज़ेगा, आसा करता हूँ कि आज के दिन आप लोग के काफी अच्छे रहे, अगले वीडियो में फ़र से मिलते हैं, टैक्यों